देखिए कल जो 31 तारिक को नू में घटना हुई बहुत ही एक दुरुभाग्यपूर्ण घटना है इस घटना के होते ही जब हमको पता लगा तो हमने अपने पुलिस के सब उचादेखारियों को डिजी पी साब, एडिजी सीएडी, एडिजी पी लाइंड ओडर और अन्य आसपास के जलों से भी पुलिस फोर्स को तुरंत महार रवना किया, दोपेर दो बजे के आसपास की घटनाएं हैं, घटना इस परकार हुई के वहाँ समाज की एक यात्रा जो हरवस निकलती थी, उसका आयोजन किया जरा था, और कुछ लोगों ने एक श्रेंट रच करके उस यात्रा पर आक्मन करना शुरू किया, और आक्मन नकेबल यात्रा पर, बलके पुलिस के उपर भी उन लोगों ने किया, जिसके प्रणाम सुरूप, यात्रा को भी भंकिया गया, और बहुत से स्थानों पर इने के घटनाएं हुई गाड़ियां जला दी गई निश्य रूप से एक बड़े शरंद्र का कहिना का इसा लगता है अब काफी मातला में मैं कह सकता हूँ के पुलिस ने और जो केंद्र सरकार की और से हमने निवेदन किया था वहां से जो केंद्रियस रक्षाबल 16 कंपनीज वहां पहुँच चुकी हैं तीस कंपनीज हर्याना पुलिस की भी वहां पहुँची हैं इन सब ने नू में सिति को सामने किया है आसपास के जलों में भी छुट-फुट घटनाएं जो हुई थी चाहे वो पलवल की हैं गुरुगराम की हैं तो अफरिदाबाद की हैं उन में 144 धरा भी लगाई गई है सारी नजर रखी जा रही है जो लोग इस शडंतर में नू से बाहर के भी शामिल हुए हैं उनको निश्रूप से पैचान करके उनके खिलाफ करवाई की जाएगी अभी तक सब में लाकर 44 के असपास F.I.R. हुई हैं और 70 लोगों के खिलाफ अ इसी भी उपदरूई को बख्षा नहीं जायेगा और जिन लोगों का नुकसान हुआ है जानी नुकसान हो या माली नुकसान हो अभी तक जानकारी है कि पांच लोगों की मृत्यू हुई है जिसमें दो पुलिस के करमचारी हैं और तीन सिविलन हैं इन सब को चाह जानी आगे आए एड्मिस्रेशन ने भी शान्ती कमीटी की जो एक मीटिंग की है उसके अनुसार में आशा करता हूं कि सब लोग शान्ती बनाने में और सयोगी होंगे और आगे कोई स्थिती न बिगड़े इस परकार का सुनिश्यत जरूर करेंगे